हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि बास्केटबॉल में free throw ke doran player की पोजीशन क्या रहती है, कौन सा player कहाँ खड़ा होता है। तो आज मैं कोन के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि player की पोजीशन कैसे रहती है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि येलो कलर का जो player है, मतलब येलो कोन है जो हमने रखा हुआ है, उस player को, उस टीम को free throw मिला है। और ये देखिए कि जो ओपोनेंट player रहता है, जैसे ये पैरेट कलर का आपको player दिख रहे हैं, ये जो रिंग की तरफ जो आपका बॉक्स रहता है न्यूट्रल जोन के आगे, वहाँ पे एक player रहेगा। और जैसे कि आप देख पा रहे हो कि येलो player आपका उसके पीछे रहेगा, मतलब लेफ्ट साइड में रहेगा, और ये रहेगा रिंग के पास। अभी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बीच में येलो player रहेगा और पैरेट कलर player जो है वो रहेगा, एक लेफ्ट साइड रहेगा, एक राइट साइड रहेगा, और ये है वो player जो शूट करेगा। तो ऐसे player की पोजीशन रहती है, ये आप ध्यान में रखिए कि रिंग के बगल में वो player रहेगा जो डिफेंड कर रहा है, जिसको free throw मिला है वो player आगे नहीं रहेगा। कई बार ऐसा होता है कि रेफरी जज नहीं कर पाते और ये जिसकी, जिसको बॉल मिला है, जो शूट करेगा, free throw जिसको मिला है, उसी का player रिंग के पास खड़ा हो जाता है। तो उससे क्या होता है, जैसे आप देख रहे हो येलो player को बॉल मिला है, येलो टीम को, और येलो टीम का ही दोनों player रिंग के पास खड़े हो गए हैं, जो कि पैरेट कलर की जो टीम है उसको डिसएडवांटेज होती है। तो अभी जैसे आप देख पा रहे हैं, ये भी एक सिचुएशन आती है कि जो डिफेंडर player है वो दोनों आगे की तरफ खड़े हो जाते हैं, ये भी गलत है। इसमें भी येलो player को, टीम को जो है नुकसान है। तो येलो टीम का player जहाँ जिस तरफ दो player खड़े रहते हैं उसके बीच में वो खड़ा रहेगा, ये नहीं है कि वो साइड में हो जाओ। अभी ये जो आप देख पा रहे हो ये पोजीशन बिल्कुल सही है कि येलो player एक आपका शूट करेगा, एक राइट साइड में है और एक लेफ्ट साइड में रहेगा। जो बाकी बचे हुए player हैं वो थ्री पॉइंट शूटिंग एरिया जो सर्कल होता है सिक्स पॉइंट सेवन फाइव मीटर, उसके बाहर खड़े रहेंगे और वो कहीं भी खड़े हो सकते हैं उसके बाहर, उसका कोई इशू नहीं है, बट वो अंदर जो है नहीं आएंगे जब तक बॉल शूट नहीं किया गया हो। तो अभी कई बार ऐसा होता है कि देखो ये लाइन कट किया है player ने, ये आप मान के चलिए वो लाइन कट किया है या लाइन टच मान लीजिए आप, इस हालात में अगर येलो टीम का player शूट करता है, बॉल रिंग में चली जाती है तो वो पॉइंट माना जाएगा। अगर वो बाहर चली जाती है तो उसको दोबारा शूट मिलेगा, अगर ओपोनेंट टीम का player लाइन टच करता है तो।
तो उसको वार्निंग दिया जाएगा या उसको वायलेशन दिया जाएगा और उसको पीछे किया जाएगा, भाई आपने लाइन कट किया है इसलिए उसको दोबारा शूट मिल रहा है। और कई बार ऐसा होता है कि जो टीम शूट कर रही है उसी का प्लेयर लाइन कट कर देता है, तो उस हालात में क्या होता है कि अगर वो शूट अंदर चला जाता है तो वो माना नहीं जाएगा और उसको सेकंड शॉट दिया जाएगा। अगर तीन शूट मिले हैं उसको तो सेकंड मिलेगा और थर्ड मिलेगा। और अगर मान लीजिए डिफेंडर प्लेयर के बाहर वाली टीम, मतलब बाहर जो प्लेयर खड़े हैं थ्री पॉइंट शूटिंग एरिया के बाहर, वो भी लाइन अगर टच कर देते हैं, कट कर देते हैं, तब भी वायलेशन माना जाएगा। अगर येलो टीम का प्लेयर अगर लाइन टच या कट कर देता है बाहर वाले प्लेयर जो shooting three point shooting area से बाहर है, तो अगर शूट बॉल अंदर चला जाता है तो उसको नहीं माना जाएगा और वो कट हो जाएगा और उसको सेकंड शॉट और थर्ड शॉट दिया जाएगा। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। आपको प्लेयर की पोजीशंस पता होनी बहुत ज़रूरी है और इवन प्लेयर को भी पता होना चाहिए कि मेरे को क्या क्या लागू है, क्या मैंने करना है, क्या नहीं करना है। अगर जो प्लेयर शूट करने वाला है, जो बॉल शॉट मारेगा, अगर वो भी प्लेयर अगर लाइन टच करता है या कट करता है तो समझ लीजिए वो भी वायलेशन है। अगर बॉल रिंग में चला गया तो वो तब वो काउंट नहीं माना जाएगा। अगर वो जो शूट करने वाला प्लेयर है, अगर वो जो सेमी सर्कल हमने मारा है उसको भी अगर वो टच करता है तब भी वायलेशन माना जाएगा। तो इन चीज़ों का आपने फ्री थ्रो लेते समय ध्यान में रखना है ताकि आप गलती ना कर पाएँ। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much.